दोस्तों, आप सभी का OnlytopStudy चैनल पर स्वागत है। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं महत्वपूर्ण संगठन और उनके मुख्यालय से संबंधित टॉप 40 क्वेश्चन आंसर्स, जो कि हर एक परीक्षा में 100% पूछे जाते हैं। सारे ही इंपॉर्टेंट संगठन मैंने इस वीडियो में कवर किए हैं, तो पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा, चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, संयुक्त राष्ट्र यानी कि यूएन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यूएन यानी कि यूनाइटेड नेशन। और दोस्तों मैं आपको हर एक संगठन का स्थापना दिवस भी बताने वाला हूँ। तो यूएन की स्थापना हुई थी दोस्तों 24 अक्टूबर 1945 में, ठीक है। और, अ, यूएन के दोस्तों सदस्य देश कितने हैं? एक सौ पचानवे सदस्य देश हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। दोस्तों मुख्यालय कहाँ पर है? न्यूयॉर्क यूएसए में, यानी कि पहले क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। चलिए जी, दूसरा क्वेश्चन आता है, विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों डब्ल्यूटीओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे में हुई थी। इसके सदस्य देश एक सौ चौंसठ हैं। और दोस्तों बात की जाए मुख्यालय की, तो मुख्यालय कहाँ पर है? बिल्कुल ये है ज-, जनेवा स्विट्जरलैंड में ही, ठीक है। यानी कि दूसरे क्वेश्चन का राइट आंसर भी आपका सी हो जाएगा। चलिए तीसरा क्वेश्चन आता है, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों यहाँ पर यूएनडीपी की फुल फॉर्म होती है यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम। इसकी स्थापना हुई थी 22 नवंबर 1965 में, ठीक है। और इसका मुख्यालय दोस्तों न्यूयॉर्क यूएसए में है, यानी कि तीसरे क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4 आता है, विश्व आर्थिक मंच यानी कि डब्ल्यू ई एफ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों डब्ल्यू ई एफ यानी कि वर्ल्ड Economic फोरम, और इसकी स्थापना हुई थी 1971 में। और दोस्तों यहाँ पर मुख्यालय की बात की गई है तो जिनेवा स्विट्जरलैंड इसका मुख्यालय हो जाएगा वर्ल्ड Economic फोरम का। क्वेश्चन नंबर 4 का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। क्वेश्चन नंबर 5 आता है, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि यूएनईपी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों यहाँ पर बात आई है यूएनईपी की यानी कि यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, और इसका जो मुख्यालय है दोस्तों वो है नैरोबी केन्या में, ठीक है। स्थापना की बात की जाए तो स्थापना हुई थी 1972 में, ये आपको याद रखना है, 5 जून 1972 में। दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की जो हमारी PDF है उसके साथ में 1000 स्टैटिक GK के क्वेश्चन आंसर्स आपको बिल्कुल फ्री दिए जा रहे हैं, और ये PDF मात्र आप 150 रुपीज़ में परचेज कर सकते हैं।
इसमें complete history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer आपको सब कुछ मिल जाएगा। इसको आप डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। सभी परीक्षाओं के लिए ये वीडियो और ये PDF आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज करके भी इस PDF को परचेज कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। <coughs> सॉरी, छठा क्वेश्चन है, खाद्य और कृषि संगठन यानी कि एफ ए ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन। दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर 1945 में, ठीक है। और इसका जो दोस्तों हेडक्वार्टर है वो है रोम, इटली में। छठे क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। सातवां क्वेश्चन आता है, संघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों संघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन इसकी फुल फॉर्म है और 15 जून 2001 में दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी। इसका जो मुख्यालय है वो है दोस्तों बीजिंग, चीन में। यानी कि सातवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा। सेशन पसंद आए मेरे प्यारे दोस्तों, ये कंटेंट आपको पसंद आए, बहुत ही मेहनत से लगन के साथ में हम आप लोगों के लिए लगातार मेहनत कर रहे हैं और आपके लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट लेके आते हैं। तो प्लीज़ आप इसको वीडियो को लाइक करके सपोर्ट कर सकते हैं, फीडबैक कमेंट कर सकते हैं, अपने भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर कर सकते हैं जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं। आठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन यानी कि I L O का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो दोस्तों इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना हुई थी 11 अप्रैल 1919 में, ठीक है। तो कब हुई थी दोस्तों? 1919 में। और बात की जाए इसके दोस्तों हेडक्वार्टर की, तो जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका हेडक्वार्टर है, ये आपको याद रखना है। अच्छा दोस्तों यहाँ पर ये जो आपका है एससीओ यानी कि शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसके सदस्य देश 9 सदस्य देश हैं। एक बार मैं उनके नाम बोल देता हूँ, अगर किसी को नोट करना होगा तो कर लीजिएगा क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है। भारत, पाकिस्तान, चीन, रूस, कजाकिस्तान, उज्बेकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान, ईरान, ये 9 कंट्री है दोस्तों एससीओ के सदस्य कंट्री। चलिए जी, नौवां क्वेश्चन आ जाता है, एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? एशियन डेवलपमेंट बैंक की स्थापना दोस्तों 1966 में हुई थी, 19 दिसंबर 1966 में, और इसका जो दोस्तों आपका मुख्यालय है वो मनीला फिलीपींस में है, ठीक है। राइट आंसर बी हो जाएगा। नौवें क्वेश्चन का सही आंसर ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 10 आता है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल की स्थापना दोस्तों 1909 में हुई थी, 15 जून 1909 में। इसका जो दोस्तों हेडक्वार्टर है वो है दुबई में, संयुक्त अरब अमीरात यूएई में। तो राइट आंसर सी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का सही उत्तर। ग्यारहवा क्वेश्चन आता है, विश्व खाद्य कार्यक्रम यानी कि डब्ल्यू एफ पी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, इसकी फुल फॉर्म है और स्थापना हुई थी 1961 में, इटली रोम में इसका दोस्तों क्या है, मुख्यालय है, हेडक्वार्टर है। तो सी राइट आंसर हो जाएगा ग्यारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर। बारहवां क्वेश्चन आता है, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन यानी कि नाटो का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो North Atlantic Treaty Organization NATO की फुल फॉर्म है और 1949 में दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी। 30 सदस्य देश हैं, ठीक है, सदस्य देश कितने हैं, 30 हैं। और दोस्तों ब्रसेल्स बेल्जियम इसकी हेडक्वार्टर है, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 12 का। क्वेश्चन नंबर 13 आता है, अंतर्राष्ट्रीय रेड क्रॉस समिति यानी कि आईसीआरसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों inter international committee of the Red Cross की स्थापना अठारह में हुई थी, है ना, अठारह में हुई थी और जिनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है, यानी कि क्वेश्चन नंबर थर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा भाई। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन आता है, अंतर्राष्ट्रीय ऊर्जा एजेंसी आईईए का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो आईईए का मुख्यालय कहाँ स्थित दोस्तों? ये है पेरिस फ्रांस में, यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी की स्थापना 1974 में हुई थी, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 15 है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ एफआईएच का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन की स्थापना 1924 में हुई थी, 7 जनवरी 1924 में, और लुसाने स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है, यानी कि 15 का राइट आंसर आपका सी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 16 आता है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यूएनएससी का मुख्यालय दोस्तों कहाँ पर स्थित है? देखिए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का जो मुख्यालय है वो है न्यूयॉर्क यूएसए में, और इसकी स्थापना 1945 में हुई थी। अच्छा, इसके सदस्य देश भी पूछ लिए जाते हैं कई बार, तो 15 इसके सदस्य देश है एट प्रेजेंट, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। इसमें स्थायी सदस्य दोस्तों 5 हैं और 10 जो है वो नॉन परमानेंट कंट्रीज हैं। 5 स्थायी इंपॉर्टेंट है, वो भी एक बार मैं बोल देता हूँ, चीन, फ्रांस, रूस, यूनाइटेड किंगडम किंगडम और यूएसए, ये 5 दोस्तों परमानेंट मेंबर है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के।
क्वेश्चन नंबर 17 आता है, विश्व डोपिंग विरोधी संस्था वाडा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों वाडा की अगर मैं बात करूं, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी की स्थापना 1999 में हुई थी। ठीक है जी, 10 नवंबर 1999 में हुई थी और ये मॉन्ट्रियल कनाडा में स्थित है, ये आपको याद रखना है। बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 18 आता है, एशियाई फुटबॉल परिसंघ यानी कि एएफसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों एशियन फुटबॉल कॉन्फेडरेशन की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में हुई थी, सात मई उन्नीस सौ चौवन में, और इसका जो दोस्तों मुख्यालय है वो है कुआला कुआलालंपुर मलेशिया में, यानी कि अट्ठारहवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आता है उन्नीसवां क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ यानी कि आईयूसीएन का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों international union for conservation of nature की स्थापना हुई थी 1948 में, 5 अक्टूबर 1948 में, और ग्लैंड स्विट्जरलैंड में इसका दोस्तों मुख्यालय है। ठीक है, राइट आंसर सी हो जाएगा 19वें क्वेश्चन का राइट आंसर। बीसवां क्वेश्चन आता है, वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई थी 1944 में और इसका दोस्तों जो मुख्यालय है वो है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। ठीक है, डीसी की फुल फॉर्म होती है डिस्ट्रिक्ट ऑफ कोलंबिया और बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 20 का राइट आंसर। अगला क्वेश्चन आता है 21वां, संयुक्त राष्ट्र विश्व पर्यटन संगठन यूएनडब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों यूएनडब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ये है मैड्रिड स्पेन में, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा, मैड्रिड स्पेन में, और इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1975 में। ठीक है, 21वें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा। चलिए जी, अगला क्वेश्चन आता है, संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो देखिए United Nation Nations Population Fund की स्थापना हुई थी 1969 में। ठीक है, मुख्यालय कहाँ पर है? ये मुख्यालय हो जाएगा आपका, अच्छा यहाँ पर ना सारे ही ऑप्शंस गलत हो गए। मुख्यालय दोस्तों न्यूयॉर्क यूएसए में, तो ये सारे गलत है, न्यूयॉर्क यूएसए याद रखिएगा। तेईसवां क्वेश्चन आता है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों आईएमएफ यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की स्थापना हुई थी 1945 में। दोस्तों सदस्य कंट्री भी नोट कर लेना, 190, ठीक है, 190 दोस्तों सदस्य देश हैं आईएमएफ के। ठीक है, बात आती है दोस्तों यहाँ पर मुख्यालय की, तो वॉशिंगटन डीसी में इसका मुख्यालय है। ठीक है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का। चौबीसवां क्वेश्चन आता है, वित्तीय कार्रवाई कार्य बल एफएटीएफ का मुख्यालय कहाँ स्थित है?
तो मेरे प्यारे दोस्तों fine financial action task force की स्थापना हुई थी 1989 में, सबसे पहले याद रखेगा। आ, इसका जो दोस्तों मुख्यालय है वो पेरिस फ्रांस में है। ठीक है, अभी इसके सदस्य देश दोस्तों कितने हैं? 39 इसके सदस्य कंट्री है। ये पॉइंट भी आप लोग याद रखेगा। अगला क्वेश्चन आता है पच्चीसवां, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय यानी कि आईसीजे का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का मुख्यालय है द हेग नीदरलैंड में, यानी कि सी राइट आंसर रहेगा क्वेश्चन नंबर 25 का। दोस्तों यहाँ पर बात आती है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय संयुक्त राष्ट्र का प्रधान न्यायिक अंग है और इसकी स्थापना संयुक्त राष्ट्र चार्टर द्वारा 1945 में की गई थी और अप्रैल 1946 में इसने कार्य करना प्रारंभ किया था। तो अगर आपसे पूछा जाए कि कार्य कब से प्रारंभ स्टार्ट हुआ था तो 1946 से, स्थापना हो गई थी 1945 में, तो दोनों ही ईयर आपके लिए इंपॉर्टेंट है। 26 आता है अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति आईओसी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी की स्थापना हुई थी अट्ठारह सौ चौरानवे में। ठीक है, ये आप क्या देखना है, लुसाने स्विट्जरलैंड में दोस्तों क्या हो जाएगा इसका मुख्यालय, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 27 आता है संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों यूनाइटेड नेशंस चिल्ड्रंस फंड की स्थापना हुई थी 1946 में, 11 दिसंबर 1946 में, और इसका मुख्यालय है न्यूयॉर्क यूएसए में। 27वें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। दोस्तों सेशन में मजा आ रहा है तो प्लीज यार एक छोटा सा कमेंट जरूर करिएगा, हमारी मेहनत के लिए हम आपके लिए लगातार इसी प्रकार से वीडियोस बनाते रहेंगे। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है विश्व बौद्धिक संपदा संगठन यानी कि डब्ल्यू I P O का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में। ठीक है, वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी। 14 जुलाई 1967 में दोस्तों इसकी स्थापना हुई थी, तो ये पॉइंट भी आप लोग नोट कर लेना। क्वेश्चन नंबर 29 आता है विश्व मौसम विज्ञान संगठन डब्ल्यू एम ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का स्थापना हुई थी 1950 में। ठीक है जी, जिनेवा स्विट्जरलैंड में दोस्तों मुख्यालय है, ये आपको याद रखना है। तीसवा क्वेश्चन आता है विश्व शतरंज महासंघ यानी कि एफ I D का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? मुख्यालय हो जाएगा लुसाने स्विट्जरलैंड में। इसकी फुल फॉर्म अगर मैं इंग्लिश में बात करूं इंटरनेशनल चेस फेडरेशन हो जाएगी। आ, ठीक है। और स्थापना की बात करें तो 1924 इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों इकतीसवां क्वेश्चन आता है, संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन यूएनसीटीएडी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा जिनेवा स्विट्जरलैंड में, ये आपको याद रखना है। और United Nation Conference on Trade and Development की स्थापना 1964 में हुई थी, दिसंबर 1964 में, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन यानी कि यूनेस्को का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों United Nation Educational Scientific and Cultural Organization की स्थापना 1945 में हुई थी, ठीक है, और इसका जो दोस्तों मुख्यालय वो पेरिस फ्रांस में, यानी कि बत्तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। तैंतीसवां क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय वैमानिकी और अंतरिक्ष प्रबंधन यानी कि नासा का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों National Aeronautics and Space Administration इसकी फुल फॉर्म है और स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में, ठीक है, और इसका जो दोस्तों मुख्यालय है वो है वॉशिंगटन डीसी यूएसए में। तैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर आपका बी हो जाएगा, ये आपको याद रखना है। चौंतीसवां क्वेश्चन आता है, अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन आईएमओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 1948 में हुई थी, 17 मार्च 1948 में। लंदन यूनाइटेड किंगडम इसका मुख्यालय हो जाएगा। चौंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन ए रहेगा। पैंतीसवां क्वेश्चन आता है, बंगाल की खाड़ी बहुक्षेत्रीय तकनीकी और आर्थिक सहयोग पहल यानी कि बिम्स्टेक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों बिम्स्टेक की फुल फॉर्म एक बार इंग्लिश में भी जान लीजिए, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तानवे में यानी कि 1997 में हुई थी, 6 जून उन्नीस सौ सत्तानवे में। ढाका बांग्लादेश में दोस्तों इसका मुख्यालय है, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा पैंतीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। छत्तीसवां क्वेश्चन आता है, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन आईएसए का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों आईएसए का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ठीक है, और इसका दोस्तों जो मुख्यालय है वो है गुरुग्राम, ठीक है, भारत में, यानी कि राइट आंसर डी हो जाएगा छत्तीसवें क्वेश्चन का राइट आंसर। स्थापना की बात की जाए तो 2015 में दोस्तों स्थापना हुई थी, ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर 37 है, विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय दोस्तों जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है और 7 अप्रैल 1948 को दोस्तों स्थापना हुई थी डब्ल्यू एच ओ की, ठीक है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना 7 अप्रैल 1948 को हुई थी।
अड़तीसवां क्वेश्चन आता है, दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों का संगठन यानी कि एसान का मुख्यालय कहाँ स्थित है? दोस्तों जकार्ता इंडोनेशिया में, ठीक है। Association of South East Asian Asian Nations दोस्तों इसकी फुल फॉर्म है, स्थापना हुई थी 1967 में, ये आपको याद रखना है। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है Federation International the Football Association यानी कि फीफा का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? दोस्तों मुख्यालय है ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में, ठीक है। और Federation International the Football Association इसकी फुल फॉर्म है 21 मई 1904 में दोस्तों स्थापना हुई थी। तो 39 का राइट आंसर आपको याद रखना है, डी हो जाएगा, ठीक है जी। अब मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूं दोस्तों, इस क्वेश्चन का आंसर सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। इसी वीडियो का एक क्वेश्चन है, विश्व व्यापार संगठन यानी कि डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो मैं आशा करता हूं कि आप लोगों ने इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखा होगा और इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग 100% कमेंट बॉक्स में सही बता देंगे। दोस्तों PDF अगर आप लोगों ने अभी तक परचेज नहीं की है तो 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की हमारी PDF मात्र 150 रुपीज़ में आप लोग परचेज कर सकते हैं। इसमें complete history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer सब कुछ आपको मिल जाता है जो भी आपको एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम में रिक्वायरमेंट होती है। अगर आप ल्यूसेंट पढ़ते हैं ना, या फिर जिस भी एग्जाम के लिए आपको ल्यूसेंट पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है, आप वहाँ पर ये PDF पढ़ के चले जाना, एक भी क्वेश्चन आप गलत नहीं करके आएंगे दोस्तों, ठीक है। बट पढ़ के जानी पड़ेगी। इसमें 1000 क्वेश्चन आंसर्स मैं अपनी तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट आपको देने वाला हूँ, यानी कि 7000 क्वेश्चन आंसर्स एक बार पढ़ लो। आपका दो, दोस्तों जो एक वो होता है ना मनोबल होता है कि हाँ मेरे से कुछ आता है या नहीं आता है, वो बहुत अच्छे से आपका पक्का हो जाएगा कि मेरे को बहुत कुछ आता है और आप कॉन्फिडेंसली एग्जाम में बैठेंगे तो अच्छा ही स्कोर करके आएंगे, ठीक है। वीडियो पसंद आई लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में, और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।